तो गाइस बहुत दिन से आपके कमेंट आ रहे थे कि सर voogele super 1800-3 के बारे में इसकी service से रिलेटेड एक वीडियो बनाइए। तो इसी से रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाया है। ये वीडियो जो है इस समय कंपनी का निर्धारित किया हुआ है कितने घंटे पे कौन सा oils change होता है। तो आइए फ्रेंड्स हम बात करते हैं सबसे पहले इंजन की तरफ से। जो ingine oil है हर 250 घंटे पर हमें चेंज करना होता है फ्रेंड्स, जो कि पंद्रह डब्ल्यू चालीस का और इसमें तेईस लीटर ingine oil आता है। इसके साथ साथ हमें जो है oil filter, डीजल filter और वाटर सेपरेटर भी इसी के साथ साथ हमें चेंज करने होते हैं इन्हीं 250 घंटों में। तो दूसरे नंबर पर आ जाता है फ्रेंड्स हमारा हाइड्रोलिक से रिलेटेड। हाइड्रोलिक हमारा जो 46 नंबर का आता है, जो कि 230 लीटर इसमें आता है। टोटल जो टैंक की कैपेसिटी है वो 230 लीटर की है फ्रेंड्स। अगर हाइड्रोलिक के चेंज करने की बात करें तो ये हर 1000 घंटों पर हमें चेंज करना होता है। हर हज़ार घंटों पर हमको चेंज कर देना है। और इसमें हाइड्रोलिक filter की बात करें तो हम जो कि हमें हर 500 घंटों पर चेंज करना होता है। ये 500 घंटों पर हमें चेंज कर देना है, इससे मशीन का लाइफ अच्छा रहता है। बात करें गाइज तीसरे नंबर पर, तो तीसरे नंबर पर हमारा आ जाता है गियर बॉक्स oil, जो कि हमारा 9 लीटर आता है, जो कि पिचासी डब्ल्यू नाइन्टी नंबर का आता है। ये हमें हर 500 घंटों पर चेंज करना होता है, जो कि voogele कंपनी से ये समय निर्धारित किया हुआ है। आ जाते हैं फ्रेंड चौथे नंबर पर, जो कि track motor. जो track motor होती है इसमें हमारा पिचासी डब्ल्यू नाइन्टी नंबर का oil आता है, जो कि ढाई लीटर एक मोटर में आता है, जो कि हमें हर 500 घंटों पर चेंज करना होता है। हर 500 घंटों में हमें इसको चेंज कर देना है। आ जाते हैं फ्रेंड पांचवें नंबर पर, जो कि हम कन्वेयर से रिलेटेड बात करेंगे। कन्वेयर मोटर की तरफ तो पिचासी डब्ल्यू नाइन्टी नंबर का oil आता है, जो कि डेढ़ लीटर एक मोटर में oil आता है, जिसको हमें हर 500 घंटों पर चेंज करना होता है। छह नंबर पर गाइस बात करते हैं ओगर मोटर की तरफ, तो ओगर मोटर में पिचासी डब्ल्यू नाइन्टी का oil आता है, जो कि एक मोटर में डेढ़ लीटर oil आता है, जो हमें हर 500 घंटों पर चेंज करना होता है।
फ्रेंड्स, आ जाते हैं एयर filter की ओर, तो ये हमारा 500 घंटों पर ही चेंज होता है एयर filter. ये भी समय कंपनी का ही निर्धारित किया हुआ है, ये किसी ने अपनी तरफ से नहीं बनाया है। अब आ जाते हैं फ्रेंड्स हम आठवें नंबर पर। आठवें नंबर पर जो हम कूलेंट की बात करेंगे, इसमें 20 लीटर आता है। ये जो है टोटल 20 लीटर इसकी कूलेंट की कैपेसिटी है। अब बात करें हम इसके डीजल टैंक की कैपेसिटी के बारे में, तो इसके जो डीजल टैंक की कैपेसिटी है फ्रेंड्स वो है 300 लीटर की। टोटल इसमें डीजल 300 लीटर आता है। उम्मीद करता हूँ गाइज ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम ऐसे ही नॉलेजदार वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you so much.